Hello everyone, how are you all? So दोस्तों, जैसे मैंने बोला था कि पाँच मिनट में मैं आऊँगा अभी लाइव सेशन लेके CTET की प्रिपरेशन के लिए, कि अब बहुत लिमिटेड टाइम रह गया CTET की तैयारियों के लिए। तो आप कैसे तैयारियां करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे सारी चीज़ें, तो आप लाइव आ जाइए जल्दी जल्दी, तो आई कैन स्टार्ट विद। अब CTET की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि बहुत समय बाद आ रहा है, सबसे बड़ी समस्या ही बोलेंगे इसे। वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, CTET के एडवांटेज ही एडवांटेज है, दिक्कत तो समस्या तो उसके अलावा कोई भी नहीं है। KVS में एक एडवांटेज दिया गया है कि जो लोग नए CTET में अपीयर हो रहे हैं वो अपीयर होने के साथ साथ KVS का फॉर्म भर सकते थे। तो काफ़ी सारे दोस्तों ने केंद्रीय विद्यालय का फॉर्म भरा भी होगा और ये सोच के कि अगर CTET निकल जाता है तो KVS में भी दे कैन ऑल्सो अप्लाई। अब दिक्कत ये है कि लिमिटेड टाइम है आपके पास, अभी आप यूपी टेट दे के चुके हुए हैं, आपको लिखित की तैयारी भी करनी है काफ़ी सारे लोगों को उत्तर प्रदेश के, और अब इस कम समय में कैसे मैनेजमेंट करेंगे, क्या देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है, जो इस वीडियो का सार रहेगा, वो बहुत याद रखने वाली चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे सुने, ज़रूर सुने और इस पर अमल करेंगे तो आपके चांस ऑटोमेटिकली CTET क्रैक करने के बन जाएंगे, अगर आप थोड़ी भी कॉमन सेंस ठीक ठाक रखते हैं तो। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होती है हमारे किसी पेपर को जब हम देते हैं तो क्या हम उसकी सारी एंट्रीज फिलअप कर रहे हैं, क्या हम पूरा अटेम्प्ट कर पा रहे हैं पेपर। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि just give the exam carefully. आप पूरा एग्जाम दे देंगे तो समझ लीजिए आपका 50% से ज़्यादा का काम आपका पास होने का CTET हो गया। उस एग्जाम में अगर आप पहली पहली बार आपको मौका मिल रहा है, इसमें भी trial and error error basis आप कर रहे हैं, आप प्रयास एवं भूल का सिद्धांत कर रहे हैं, प्रयास एवं त्रुटि कर रहे हैं, है ना, तो वो वहाँ पर नहीं चल पाएगा, क्योंकि उसका कारण है CTET में एक बहुत मेजर डिफरेंस आता है बाकी टीईटी से। वो मेजर डिफरेंस है लैंग्वेज का। लैंग्वेज में इसमें क्या है, एक बहुत क्रूशियल मिस्टेक जो सबसे ज़्यादा लोग करते हैं और पहली बार CTET देते हैं, तो इवन मतलब मेरा नसीब अच्छा था कि क्या कहते हैं कि जो मैं फर्स्ट टाइम अपीयर कर रहा था 2015 में, 2015 सितंबर जब मैंने CTET दिया था, तो मैं बाल बाल बच गया था। वो भी इसलिए बच गया था, सोच रहा था कि ये सेक्शन बाद में कर दूंगा, तो सो मतलब किसी तरीके से बस मैं बच गया। उसमें क्या होता है, लैंग्वेज आपसे चुनी जाती है। आपने फॉर्म भरा होगा तो आपसे पूछा गया होगा कि लैंग्वेज वन आपकी क्या है, तो लैंग्वेज वन में आपने हिंदी भरा होगा, आप सभी ने हिंदी भाषी क्षेत्र से हैं तो सभी लोगों ने हिंदी भरा होगा। अब एक प्रॉब्लम यह है कि जब आप एडमिट कार्ड देखेंगे तो उस एडमिट कार्ड पर लिख के आ रहा होगा हिंदी जीरो टू कोड लिख के आता है यूजुअली। अब कोई और भी कोड लिख के आ रहा हो तो पता नहीं, मुझे एक आइडिया है मोटा मोटा बता रहा हूँ। हिंदी जीरो टू पहली लैंग्वेज, लैंग्वेज वन हिंदी जीरो टू। अब जीरो टू लिखा है, अब उसमें आप, आप सोच रहे होंगे काफ़ी लोग कि लैंग्वेज टू है, ये मतलब किस तरह का सिलेक्शन है। लेकिन सबसे बड़ा जो चीज़ मैटर करेगी वो मैटर ये करेगी आपको कि आप वो लैंग्वेज पहचान पा रहे हैं या नहीं। क्योंकि जैसे अब आप, आप लैंग्वेज वाले, लैंग्वेज वाले सेक्शन पे जैसे ही पहुंचेंगे, उस सेशन पे सबसे पहले आपको इंग्लिश मिलेगी, हिंदी मिलेगी, फिर इंग्लिश, फिर हिंदी। ये याद रखने वाली बात है कि लैंग्वेज आपको दोनों लैंग्वेज दो दो बार मिलेंगे। अगर आपने इंग्लिश चूज करी है या संस्कृत चूज किया, whatever you chosen उस बेसिस पे। अब मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने इंग्लिश चुना हुआ है, तो पहली लैंग्वेज मेरे को इंग्लिश मिली जो कि जीरो वन कोड था लैंग्वेज वन में, और उसके जस्ट बाद में मुझे हिंदी मिली। अगर आप सिंपली अटेम्प्ट करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं, आपने पेडागोजी करी खत्म, उसके बाद आप लैंग्वेज पे आए, आपने इंग्लिश अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दिया, तो ये सबसे बड़ी गलती हो जाएगी। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जैक्टली ऐसा ही होगा, लेकिन आप कान आँख खुले रखिएगा, क्योंकि जो आप लैंग्वेज चूज कर रहे हैं उसका सबसे बड़ा मैटर करेगा कि आपने लैंग्वेज वन में कौन सा कोड चुना हुआ है। अगर आपने जीरो टू कोड लिखा हुआ है हिंदी का, इसका मतलब है कि आप पहले जो लैंग्वेज अटेम्प्ट करेंगे वो हिंदी अटेम्प्ट करेंगे, यानी पहली वाली जो अंग्रेजी पड़ेगी वो आपको छोड़नी पड़ेगी। पेपर पैटर्न हो सकता है कुछ और हो, मैं जो बोल रहा हूँ जस्ट कि अपोजिट हो इसके, लेकिन ऐसा है, मतलब पॉइंट ऐसा है, वो आप दिमाग में रखिए। ये मतलब नहीं है कि hard and fast Hindi English पहले क्या आएगा, लेकिन ऐसा है अगर आपने पहले पेपर वन हिंदी चुना हुआ है, लैंग्वेज जीरो टू लिखा हुआ है, तो पहली वाली इंग्लिश को आपको स्किप करना पड़ेगा, पहली आप हिंदी अटेम्प्ट करेंगे, उसके बाद जो सेकंड दो लैंग्वेज मिलेंगी फिर दोबारा इंग्लिश हिंदी और फिर दोबारा इंग्लिश हिंदी जो मिलेंगी, उसमें आप अपनी जो सेकंड लैंग्वेज है यानी कि जो आपकी इंग्लिश है वो आप चूज़ कर लीजिए। उसमें जो पहला वाला पार्ट है वो इंग्लिश का होगा अगर, या सेकंड पार्ट जो भी है वो वाला इंग्लिश करिए आप। तो ये दोनों लैंग्वेज में समझ में आ गया होगा, पहले वाली आपको हिंदी अटेम्प्ट करनी है, यानी पहला पोर्शन छोड़ना पड़ता है। हम उस समय नहीं ध्यान रखते, हम क्या करते हैं कि हम जो कंटिन्यूस फ्लो में अपना करते चले जाते हैं और लैंग्वेज हमारी तो बर्बाद हो जाती है, हमारी आंसर की मैच ही नहीं करेगी, क्योंकि जो चेक कर, चेक करने वाला है O M R sheet automatically check होनी है, ऑटोमेटिकली जब चेक होगी तो दूसरी लैंग्वेज चेक हो जाएगी उसकी जगह, तो वो बर्बाद हो गया। तो ये मेजर पॉइंट है जहाँ पर सीधे सीधे आपके बीस नंबर या मतलब ट्वेंटी मार्क्स अगर ज़्यादा ऊपर नीचे हो गए तो, तो पास फेल का पूरा डिफरेंस हो जाएगा। और CTET के बेसिस से बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, D triple S B exam हो, किसी और स्टेट का एग्जाम हो, यूपी टेट तो आपका मान लीजिए केवल यूपी में मान्य है, लेकिन CTET क्या है कि आपको ऑल ओवर फिजिबिलिटी देता है। इवन कई बार इंडिया से बाहर की भी कुछ ऑर्गेनाइजेशंस को आपको हायर करने के लिए परमिशन देता है, तो CTET काम आएगा वहाँ पे, तो यूपी टेट या और किसी स्टेट का टेट नहीं काम आने वाला। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम लोग अभी भी सुनते आ रहे हैं, और मतलब पिछले तीन चार साल से मैं तो सुन रहा हूँ, और सही है, जेन्युइन चीज़ है, ह्यूमन मिस्टेक है, हम लोग करते हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे कि मैं कभी भी पेपर देता हूँ, टीईटी या रिटन एग्जाम हो गया, KVS का भी मैंने जब क्रैक किया था, ये जो कॉम्पिटिशन था, तो मैं जो यूजुअल टाइम होता है पेपर स्टार्ट करने का, उसके तीन या चार मिनट अपने वेस्ट कर देता हूँ, वो वेस्ट हो जाते हैं मुझसे, लेकिन उसका मुझे फ़ायदा मिलता है हमेशा। उससे क्या होता है कि आपके जो ओएमआर में एंट्री होती है, वो एंट्री में आप भले ही एक्स्ट्रा टाइम ले लो, लेकिन वो एक्स्ट्रा टाइम जो है वो क्लैश नहीं करना चाहिए। आपने एक्स्ट्रा टाइम लिया, लेकिन आपने बबल्स जो है बिल्कुल करेक्ट भरे, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, जो नंबर ऑफ अटेम्प्टेड क्वेश्चन अगर मांगे जाएं तो देखिए किस तरह की ओएमआर आती है, हो सकता है थोड़े जो थोड़े बहुत परिवर्तन भी हों, तो we can not say properly, लेकिन हमारे दिमाग में हमें क्लियर रखना पड़ेगा कि भाई देखो भले ही एक दो मिनट मेरे क्वेश्चंस की चली जाएंगी, वहाँ मैं कम कर लूँगा, चल जाएगा, लेकिन सोचिए कि अगर आपने वो दो मिनट बचा ली और जल्दी हड़बड़ी में आपने ओएमआर करी और उसके बाद आप पूरे के पूरे क्वेश्चन करके आए, आपका एक सौ तीस नंबर का पेपर सही हुआ है, तो it does not even matter, आपकी कॉपी चेक ही नहीं होगी और आप फेल कर दिए जाएंगे तुरंत। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने कोड ही नहीं भरा, अपने एग्जाम का या अपनी बुकलेट का कोड नहीं भरा, तो आप पूरा का पूरा पेपर करके आए हैं, that is all in vain. तो वो चीज़ हमें नहीं करनी है। और अब बात है कि दूसरी, अब सिंपल चीज़, एक सेकंड मैं आपके कमेंट्स एक बार देख लेता हूँ, रिएक्शन तो आ रहे हैं, let me see the comments, एक सेकंड, कमेंट, अब मुझे पहला कमेंट दिखा है, ओके अनुराग जी नमस्कार।
देवेश तिवारी, पेडागॉजी का क्या करें भैया, कोई सोल्यूशन एनसीएफ पढ़ लूँ क्या? हाँ, एनसीएफ बिल्कुल, एनसीएफ बिल्कुल पढ़ लीजिए, शिक्षा नीतियाँ बिल्कुल पढ़ लीजिए। इससे क्या है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रटे, रटने वाले तो नहीं आते CTET में। और पेडागॉजी का सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि पेडागॉजी की कोई स्पेसिफिक बुक आपको समझा नहीं सकती। ये पेडागॉजी जो है, शिक्षण शास्त्र, ये परिस्थितिजन्य होता है। परिस्थितिजन्य इन द सेंस कि क्लासरूम सिचुएशन बेस्ड होता है कि क्लासरूम में किस तरह की सिचुएशन आ रही है आपकी, क्लासरूम में शिक्षण आपकी किस तरीके का हो रहा है, आपकी क्लास में किस तरह का बच्चा बैठा है, और आप उस सिचुएशन में उस टैकल कैसे करेंगे उस, उस बच्चे को, उसके बच्चे के लिए आपके पास ऐसी क्या फैसिलिटीज़ हैं, आप बच्चे को कैसे हैंडल करवाएंगे, कैसे, कैसे सोशल बनाएंगे उसे, या किसी सब्जेक्ट में वीक है तो आप उसे कैसे उसमें स्ट्रॉन्ग करेंगे। तो पेडागॉजी आपको मोस्टली कोई किताब नहीं बता सकती, आपको थोड़ा सा मोस्ट पॉजिटिव आंसर चुनना पड़ेगा उसमें से, और नेगेटिव आंसर्स जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप अवॉइड कर सकें तो that will be a fortune. तो नेगेटिव आंसर बिल्कुल हटा दीजिए दिमाग से कि मान लीजिए अगर कोई कमजोर बच्चा है, अपंग बच्चा है, तो उसे क्लास से कट ऑफ कर देंगे ना, बिल्कुल नहीं करेंगे। हमें तो उस बच्चे को कैसे भी करके जोड़ के रखना है क्लास में, तो ये एक दिमाग में ऑप्शन मान के चलिए। और लैंग्वेज वाला मैंने आपको बता ही दिया है। और जी एडमिन साहब धीरज जी आ चुके हैं, राहुल भाई नमस्कार। और CTET यूपी अड़सठ पाँच सौ में शामिल होगा या नहीं होगा, राहुल यादव जी इस पर अभी हम कुछ नहीं कह सकते। जरा मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ, फिर दोबारा से हम ट्रैक पे आएंगे कि लोग क्या क्या क्वेश्चन अभी पूछ रहे हैं। Nitin ji hello Sagar, hello Nitin भाई, अभिषेक चतुर्वेदी जी, पेडागोजी सर, पेडागोजी का तो सबसे बड़ी समस्या यही है कि पेडागोजी आपको कोई बुक नहीं सिखा सकती। मतलब एक साइकोलॉजी पढ़ने से एक एडवांटेज होता है, अगर हम रेफरेंस बुक पढ़ते हैं, फॉर एग्जाम्पल कमलेश जैन हमने अगर पढ़ी, और दीपेंद्र कुमार त्रिपाठी जी पूछ रहे हैं कि लैंग्वेज कोड लिखा रहेगा पेपर में या नहीं। लैंग्वेज कोड मैंने अभी अभी किसी से पूछा था, हालांकि मेरे पास पुराना अभी पेपर है तो मैं रुको आपको दिखा देता हूँ तुरंत, आप लोग लाइन पर रहिए, उसमें एग्जैक्टली कैसे आता है पेपर मैं आपको बता देता हूँ। तो आई होप कि मैं आपका समय नहीं किल कर रहा, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि आप मैं गलतियाँ कम से कम हों। तो ये जो है Sumit Rahul paper two, Sumit Rahul paper one, ये मेरे सामने आ गई है जो सीरीज़ मैं दे के आया था। ये अपनी आपको शायद अपोजिट दिख रहा होगा उल्टा, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ लैंग्वेज वाइज पेज खोल के। ये टेस्ट बुकलेट नंबर है, यहाँ पे आई राइट हैंड पे आप देख पा रहे होंगे, और इस तरह की एंट्रीज आती हैं। नीचे आप जो एंट्री जरूर भर लीजिएगा, इसमें भी अपना नाम, रोल नंबर, आपके वर्ड्स में नाम आएगा, सेंटर का नाम आएगा, उसके नीचे हस्ताक्षर और आपका नाम, है ना। बाकी इंस्ट्रक्शन एक बार पढ़ लीजिएगा। ये पेपर वन की शीट है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, आई शीट रही है। तो इसमें जब हम पेडागॉजी ख़त्म कर लेंगे, पेडागॉजी के बाद इसमें आएगा मैथमेटिक्स का पार्ट। मैथमेटिक्स का पार्ट क्या थर्टी क्वेश्चन जैसे कि करेंगे, उसके बाद आ जाएगा आपका ईवीएस, और ईवीएस के बाद आएगा आपका लैंग्वेज वन। अब देखिए लैंग्वेज वन, इसमें कोड नहीं लिखा हुआ, इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है सबसे ऊपर। देखिए अगर आप देख पा रहे हो, रुकिए जरा, ये रहा, ये आ गया है पार्ट फोर लैंग्वेज वन इंग्लिश। तो candidate should attempt question from part four question number 91 120 if they have opted English as language one only. इसमें ये देखिए मेंशन है, अगर आप देखेंगे नीचे वाली जो ये वाली लाइन है, इसमें सेकंड लाइन में लिखा हुआ है कि candidate should attempt question from part four question number 91 से 120। कब? अगर उन्होंने लैंग्वेज ऑप्शन लैंग्वेज वन में इंग्लिश चूज करी है तो। तो पहले सबसे पहले इंग्लिश आई, लेकिन लैंग्वेज वन में आपने क्या चूज किया था? लैंग्वेज वन में आपने चूज किया था हिंदी, तो आप ये इसे नहीं टच करेंगे। और मैं कैसे बच गया था उसमें? मैं बच गया था इसलिए कि मैं, मुझे ऐसा लगा कि चलो हिंदी की इंग्लिश की पहले हिंदी कर लेता हूँ, ये सोच के मैं बच गया। लेकिन वैसे ही मैंने बाद में हिंदी के जस्ट बाद पलटना पलटा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि वो दोबारा एक और बार मैंने इंग्लिश हिंदी देखा तो मैंने कहा अरे ये कैसे गड़बड़ हो गया। तो वो आप गड़बड़ ना करें पहली बार में, ये बहुत अच्छी तरह दिमाग में बिठा लीजिए अपने, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड, जैसे ही आप हिंदी, मैंने आपको इंग्लिश का दिखाया, अब वही सेम पार्ट फोर, अब ये हिंदी वाला आ गया, ये आ गया हिंदी वाला, ये पार्ट फोर है हिंदी में। इसमें भी यही लिखा हुआ है कि आप परीक्षार्थी भाग चार प्रश्न संख्या इक्यावन से 120 के प्रश्नों का उत्तर केवल तभी दें यदि उन्होंने भाषा वन में हिंदी चुना हो। तो आप ये जो दो वाले दो भाषाएं मिली आपको हिंदी इसमें चूज करना है। हमेशा याद रखिए, बिल्कुल दिमाग में रखना, ये गलती बिल्कुल मत करना, ये टेट की तरह नहीं है, CTET का ये पैटर्न अलग है। उसके बाद आते हैं हम अपने मेन कॉन्सेप्ट पे कि क्या हर सब्जेक्ट में पेडालॉजिकल क्वेश्चन और पेडागॉजिकल क्वेश्चन आते हैं या नहीं आते। तो भाई पेडागॉजी का ऐसा सीन है कि हर पार्ट में पेडागॉजी के क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे और ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन होते हैं। अच्छा हाँ, लैंग्वेज वन और टू में एक डिफरेंस भी होता है। लैंग्वेज वन और टू में डिफरेंस होता है जो हमारे पैसे जाते हैं उनका। और आशुतोष यादव भी पू-, आ, सवाल पूछ रहे हैं कि क्या ज़्यादा कठिन तो नहीं आता पेपर, CTET का पहली बार पेपर देने जा रहे हैं। सर आप विश्वास नहीं करेंगे, मुझ जैसे आलसी आदमी के लिए जो, जो यूपी टेट में बहुत सारी चीज़ें नहीं। हाँ प्रभात जी उल्टा दिख रहा है, मैं अभी इसकी सेटिंग मुझे लगता है क्योंकि कैमरा तो नहीं है कि जो इसकी सेटिंग इन्वर्ट कर सकें हम तो। आइयो अच्छा वेट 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 वेट, इसके लिए हम दूसरा कैमरा कर सकते हैं यूज़। लाइन पर रहिए, मैं सीधा दिखाता हूँ आपको एक बार। देखिए ये 90 क्वेश्चन आपके खत्म हुए, तीन पार्ट। आपने ईवीएस कर लिया, आपने मैथ्स कर लिया, आपने कर लिया आपका शिक्षण शास्त्र साइकोलॉजी। अब ये लैंग्वेज बनाया, अब आप सीधा दिख रहा होगा प्रभात जी, आपने बहुत अच्छा याद दिला दिया, थैंक यू वेरी मच। अब देखिए इसमें लिखा हुआ है पार्ट फोर इंग्लिश में important, candidate should attempt questions from part four question number ninety one to one twenty if they have opted English as language one only. आपने हिंदी एज लैंग्वेज वन चूज करी है तो you don't have to attempt the English part. अब उसके बाद जब पन्ने पलट देंगे आप वन ट्वेंटी से, जैसे ही आपका नाइन्टी वन से वन ट्वेंटी खत्म होगा तो आप देखेंगे फिर दोबारा नाइन्टी वन स्टार्ट हो गया, तुरंत नाइन्टी वन दोबारा स्टार्ट हो गया। क्यों? क्योंकि हिंदी दो बार है और इंग्लिश दो बार है। तो हिंदी आप ये वाली आपको अटेम्प्ट करनी है अगर आपने लैंग्वेज वन में हिंदी चुना हुआ है।
महत्वपूर्ण परीक्षार्थी भाग चार प्रश्न संख्या इक्यानवे से 120 के प्रश्नों का उत्तर केवल तभी दें यदि उन्होंने भाषा एक भाषा एक का विकल्प हिंदी चुना हो। तो भाषा एक का विकल्प आपने हिंदी चुना है, अतः आप यहाँ पर हिंदी अटेम्प्ट करेंगे। अगला आता है इसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपका 120 खत्म हो गया। अब ये लैंग्वेज टू आई है, अब ये यहाँ ध्यान देने वाली दोबारा इंग्लिश आ गई। दोबारा जो इंग्लिश आई है उसमें 121 से वन वन फिफ्टी तक क्वेश्चन रहेंगे। इसमें नंबर ऑफ पैसेज बदल जाते हैं, लैंग्वेज में नंबर ऑफ पैसेज कुछ अलग आते हैं या दो आते हैं, इसमें एक ही आता है, ऐसा कुछ है। तो अभी एग्जैक्ट मतलब थोड़ा सा मेमोराइज नहीं है मुझे, लेकिन हाँ थोड़ा डिफरेंस है, पैटर्न आप देखेंगे तो उसमें मिल जाएगा आपको। बस अब ये लास्ट ये पार्ट खत्म हो जाता है तो ये लैंग्वेज इसके बाद आपने कर लिया ईवीएस, आपने कर लिया हिंदी, लास्ट में लैंग्वेज जो टू है पांचवा पार्ट ये भी आ गया, यानी दो लैंग्वेज हो गई आपकी। और इसके अलावा वेट एक मिनट, साइकोलॉजी हो गई, मैथ्स हो गया, ईवीएस हो गया, तो ये सारी सारी चीज़ें हैं। और अब हाँ आपने ओएमआर ठीक से भर लिए, मतलब मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इतने लोग गलतियां कर देते हैं कि पास होने के बावजूद भी वो फेल हो जाते हैं। तो ये बहुत मतलब विडंबना ही कहेंगे हम कि अगर हम, हमें नॉलेज अच्छी है उसके बाद भी हम नहीं अटेम्प्ट सही से कर पा रहे तो। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है कि अब तैयारी किससे करनी है। सबसे पहले साइकोलॉजी है, देखो सवाल देख ले रहा हूँ मैं अभी बीच में, सॉल्व किया है, हाँ भाई ये तो सॉल्व किया है, अगर आप देखना चाहें तो मार्क्स इसमें देख सकते हैं, इनवाइट, इसमें आप वेट ये देख सकते हैं, मेरे मार्क्स मैंने टोटल करे थे इस वाले में, मैं तो लकी रहा, हालांकि मैंने पढ़ के नहीं गया था इतना, लेकिन वन ट्वेंटी टू मार्क्स इसमें आ गए थे वन फिफ्टी में से, तो भाई लकी मी, पेपर भी थोड़ा सा सही आया था। तो वेट, पहले हिंदी देन संस्कृत अटेम्प्ट करना पड़ेगा। हाँ जी, अगर आपने लैंग्वेज वन में हिंदी अटेम्प्ट किए चुना है तो आपको पहले हिंदी अटेम्प्ट करना है। रितु जी ब्लर हो रहा है, बिल्कुल नहीं दिख रहा, तो मैं आपका इंटरनेट शायद स्लो होगा यहाँ से, तो मैंने थोड़ा पास से ही आपको बना के दिखाया है। नॉट क्लियर, ओहो, आपको लैंग्वेज वाला पार्ट अगर दोबारा देखना है तो एक बार कमेंट करिए, मैं देख लेते हैं। सबसे पहले नहीं, आप लाइन से ही आशुतोष जी, सबसे पहले आप लाइन से ही सारे पेपर हल करिएगा, मतलब जो पैटर्न दिख रहा है वो आप हल कर दीजिए, पहले पेडागॉजी करिए। देखिए पेडागॉजी वाले पार्ट क्वेश्चन होते हैं बड़े, CTET में क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो दिमाग में रखना कि आपको बहुत रैपिडली पढ़ने पड़ेंगे, बहुत रैपिडली जज करने पड़ेंगे, है ना। और संस्कृत कैसे की जाए, सुमित जी संस्कृत आप I think six to eight वाली सिलेबस में आपकी चलती है शायद, प्राइमरी में तो यूपी बेसिक में है किताबें, तो आप लेके प्राइमरी और अपर प्राइमरी किताबें संस्कृत की पढ़िए, सारे सवाल आपके उसी से मिल जाएंगे, या फिर एस सी ई आर टी की आप बुक ले लीजिए। और शुभम जी लाइन पर आ रहे हैं, no answer from line video, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, आना चाह रहे थे शुभम जी, ठीक है। अब कोई क्वेरी हो तो आप एक बार कमेंट, कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, हम वरना बात करते हैं नॉर्मली कि हमने पेडागॉजिकल कर लिए। ईवीएस हमारी किससे आती है, ईवीएस आप देखेंगे तो एनसीईआरटी की मोस्टली जो बुक्स होती हैं हमारी, आप केवी की बुक आप डाउनलोड कर लीजिए, या मतलब आपको मिल जाएंगी ऑनलाइन, बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो आपको बुक प्रोवाइड करा देंगी पीडीएफ में, आप उनसे नोट्स बना लीजिए, या फिर एक मैंने पीडीएफ अपने ग्रुप में शेयर करी है, आप अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी, उसमें ईवीएस का आपको सारा सेक्शन क्रक्स मिल जाएगा, तो उससे आपको चीज़ें मिल जाएंगी। आपको जो मेन कंटेंट की सहायता से पेडागॉजिकल क्वेश्चन आपको सॉल्व करने पड़ेंगे अपनी कॉमन सेंस से, वो आपको किताब नहीं सिखा सकती, ये बात मान लीजिए आप। और कोई अगर आप पूछेंगे कोई कॉमन बुक अच्छी है तो हाँ एक बुक है ठीक ठाक, कॉमन बुक यूजुअली बहुत अच्छी नहीं कह सकते हम हर एक चीज़ की, लेकिन यूनिक की बुक CTET के लिए इज़ वेरी गुड। उसमें पेडागॉजिकल क्वेश्चन का कलेक्शन अब तक का मेरा देखा हुआ सबसे बेहतरीन कलेक्शन है। नीचे कमेंट आया है एनसीएफ के लिए कोई ऑनलाइन कहीं से कुछ मिलेगा? एनसीएफ में पूरा पूरा ऑनलाइन आपका पीडीएफ पड़ा हुआ है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का, आप देख लीजिए, और बाकी उसमें से बुलेट पॉइंट्स पढ़ लीजिएगा। और ठीक है, आप लोग दीजिए अच्छे से। मैथ के लिए क्या स्टडी करना है आराधना जी? मैथ के लिए तो आप सिंपली एट तक की बुक्स आपको अगर मिल जाए तो स्टडी कर लीजिए, वरना कोई कॉमन आपके पास यूनिक की अगर ऑल इन वन कोई बुक ले रहे हैं, आप अरिहंत ले रहे हैं या यूनिक ले रहे हैं, तो उसमें से मोटा मोटा पलट लेंगे। अरिहंत वाली बुक में भी ठीक ठाक दिया हुआ है, तो उससे आपका काम मोस्टली हो जाना चाहिए। और मैथ्स ईवीएस, ईवीएस के लिए वही मैंने आपको बता दिया। आप लाइन पर हैं? अच्छा शुभम जी ठीक है, कोई बात नहीं। एनसीएफ का बताओ कुछ, एनपीएस इन शॉर्ट कहाँ से पढ़ें? मैम इन शॉर्ट आपको कई सारी वीडियोस मिल जाएंगी, वरना एनसीएफ का कुछ मैं चलिए आपको कुछ bullet points I will provide in the group as well. Number बताएं अपना अंकित जी, नंबर आप व्हाट्सएप नोट कर लीजिए। देखिए अगर कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए या कुछ सर्कुलेट आप चाह रहे हैं न्यूज़ तो नोट कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर मेरा, it's nine seven two zero eight four nine seven six eight. तो केवल व्हाट्सएप करिएगा, डोंट कॉल मी, और मैं आपको शेयर कर दूंगा जो भी कंटेंट मेरे पास होगा। और जूनियर CTET में साइंस एनसीईआरटी, बिल्कुल एनसीईआरटी से ही आएगी सुधांशु जी। CTET का कंटेंट मोस्टली एनसीईआरटी से ही आता है और वहाँ की पीडीएफ से आता है, या फिर आप एक काम करिए एनआईओएस की कुछ पीडीएफ अगर आपको मिल जाए तो वहाँ से पढ़ सकते हैं। सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश भरा है, क्या आता है इंग्लिश में, कुछ आइडिया दीजिए। इंग्लिश में सर आपको रटी रटाई चीज़ें कम मिलती हैं और आपको मोस्टली कुछ ग्रामेटिकल पार्ट्स, कुछ करेक्ट करने के लिए पार्ट आता है। अगर आप चाहें तो मैं आपको बुक एक बार क्वेश्चन के टाइप्स दिखा सकता हूँ, एक बार पन्ने पलट के अगर आप चाहें तो, अगर आप कहेंगे कि मैं आपको दिखा दूं तो। लाल जी प्रश्न ध्यान से पढ़ने के बाद भी गलत हो जाते हैं। हाँ ध्यान से पढ़िए और मोस्ट पॉजिटिव आंसर आपको चुनना है, है ना, ये करिए। गलत होने के चांस ये है कि इस लगभग सिमिलर क्वेश्चन ही आते हैं, तो इसलिए ऐसा है और कुछ नहीं है। मैथ में ज़्यादा क्या पढ़ा है? मैथ में मोस्टली जो आप क्यूब्स वगैरह वाले सवाल होते हैं जिसमें आयतन और आयतन क्षेत्रफल ये बहुत आता है, त्रिभुज बहुत आता है, तो इस तरह के बेसिक सवाल ही आएंगे, बहुत ज़्यादा लंबा लंबा चौड़ा तो नहीं आएगा। और तो लैंग्वेज फर्स्ट पूछ रहे हैं विजय जी कि फर्स्ट हिंदी है, सेकंड लैंग्वेज संस्कृत है, तो पहले फर्स्ट है तो आप दोनों लैंग्वेज संस्कृत और उसमें से आप केवल वो करिए, सबसे पहले आप हिंदी अटैम्प्ट करिए उसमें लैंग्वेज वन में, और सेकंड के लिए आपको बुकलेट अगर मिल जाए अलग से या उसमें कॉमन आए तो संस्कृत करिएगा। ओबीसी का कितना मार्क्स चाहिए सर? ओबीसी का मार्क्स चाहिए 82, 82 मार्क्स ही CTET में चाहिए, 82 ही मार्क्स आपको यूपी टेट में चाहिए पास होने के लिए, और 90 मार्क्स चाहिए जनरल के लिए। S C, S C, S C, S T, OBC सारे लोगों का जो पास मार्क्स है वो 82 है CTET में। और इसके अलावा नंबर सर मैंने दे दिया है प्रशांत जी।
और मैं कोई भाई पीडीएफ फाइल है शुभम भाई मेरी, मैं पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा, है ना। मेरे पास पीडीएफ फाइल पड़ी हुई है जो मैंने ईवीएस के खुद से नोट्स बनाए थे, तो राइटिंग बहुत अच्छा नहीं मिलेगा आपको, लेकिन यू कैन मैनेज, पढ़ सकते हैं, पढ़ने लायक है, उसमें अच्छे नोट्स हैं जो मैंने खुद ही बनाए हैं अपने। और भी कौन ऑनलाइन है, अप्रूव कर रहा हूँ मैं शुभम जी आपको। नो आंसर फ्रॉम लाइव, आप आ नहीं रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं, आपको बाद में ले आएंगे। और कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए, वरना फिर मैं लास्ट मिनट है मेरा। अगर आप चाहते हैं कि ये पेपर मेरे सामने है मेरा वाला जो मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है, अगर आप चाह रहे हैं तो वो मैं दिखा सकता हूँ, या इसके अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए ctet से रिलेटेड तो आप बता सकते हैं, या आप चाहते हैं कि एक सेशन मैं कल कर लूँ दोबारा दिन में, तो मैं कल कर लूँगा एक सेशन दोबारा हम शाम को आके, अगर आप बता दें सही समय से, थोड़ा लेट हो गया है, काफ़ी सारे लोग आ, सो गए होंगे, लेकिन मेरे दिमाग में आया कि काफ़ी दिनों से ctet को लेकर कोई भी कंटेंट शेयरिंग या कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन शेयरिंग मैंने नहीं करी, तो मेरे दिमाग में आया कि मैं कुछ कुछ आ, आपको जानकारी दे दूँ। तो चलिए, मुझे लगता है कि आपको कोई क्वेरीज नहीं है आपके पास। तो पंडित प्रशांत शर्मा सर एक बार और बोल दीजिए, मैंने लिख नहीं पाया नंबर। सर सर आप लिख लीजिए nine seven two zero nine seven two zero eight four nine seven six eight. केवल व्हाट्सएप करिएगा, प्लीज़ डोंट कॉल, मैं शायद ना उठा पाऊँ आपकी कॉल वगैरह, क्योंकि थोड़ा सा व्यस्तता रहती है पढ़ाने के लिए, बच्चों को थोड़ा समय देना होता है मुझे ठीक से। तो व्हाट्सएप करेंगे तो I will definitely provide you the content, ठीक है सर। तो चलिए मिलते हैं अब, अगर कहेंगे, अगर लोग रिक्वेस्ट करते हैं, कमेंट करते हैं तो कल करेंगे हम लोग दोबारा एक लाइव सेशन छोटा सा। और कोई अगर स्पेसिफिक आपकी कोई नीड है ईवीएस से रिलेटेड या कोई सब्जेक्ट विशेष की नीड है तो विल श्योर। एक का जवाब नहीं दिया। ईवीएस ईवीएस के नोट्स मैं आपको दे दूंगा। सुमित जी ग्रुप में अनाउंसमेंट पड़े हुए हैं, सुमित जी, सुमित पंडित जी अनाउंसमेंट में आप देखेंगे तो गूगल ड्राइव की पीडीएफ पड़ी है मेरी। शुभम भाई क्या जवाब नहीं दिया मैंने, क्या लगता है ctet ईजी आएगा यूपी टेट की तरह? सर ctet ट्रिकी आता है, कठिन तो नहीं आता ctet. ctet में तो सारे क्वेश्चन जो हैं वो ट्रिकी ही होते हैं, उसमें मतलब आप ये नहीं कह सकते कि कठिन है, हाँ, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होते हैं क्योंकि पता नहीं लगता कि एक से ज़्यादा आंसर सही है क्या है, तो यू कैन मैनेज. आप थोड़ा ध्यान से कुछ सवाल पढ़ने पड़ते हैं, उसमें कॉमन सेंस सही से अप्लाई करेंगे तो कुछ भी होगा, ठीक है। Good night all of you, take care, this is Sagar, और मिलते हैं।